Hi friends, welcome back to my youtube channel Tirdiya classes. तो दोस्तों, अपनों ने जो पहले लेक्चर में जो पढ़ा था काउ की ब्रीड्स, जिसमें अपनों ने जो इंडियन जो आपकी काउ कैटल की जो ब्रीड्स थी वो पढ़ी थी, जिसमें मिल्च cattle breeds ब्रीड्स होगी, ड्रॉट ब्रीड्स होगी, आपकी जो डुअल पर्पज ब्रीड्स होगी, ठीक है। तो उसमें क्या है कि अपना जो Exotic breeds और Cross breeds रह गई थी, ठीक है, वो लेक्चर काफ़ी लंबा हो गया था इसलिए। तो ये जो लेक्चर रहेगा आपका, इसमें अपने पढ़ेंगे जो Cross breeds है उनकी जो क्रॉसिंग से डेवलप की गई होती है, और जो आपकी Exotic breeds है, विदेशी नस्लें, तो उसके बारे में अपने इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है गोविंद तिरदिया और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Tirdiya classes. Exotic dairy cattle breeds, तो इसमें सबसे पहले अपने पढ़ने वाले हैं जर्सी, ठीक है। तो जर्सी जो आपकी जो ब्रीड्स है एक्जोटिक, ये smallest of the dairy breeds of cattle and origin places island of Jersey UK. तो यानी कि ये जो आपकी जर्सी ब्रीड्स है डेयरी ब्रीड्स में सबसे छोटी है। एक तो एक तो ये ध्यान रखना कि इसकी जो मतलब कि साइज है वो सबसे छोटी है जो आपकी कैटल की जो डेयरी ब्रीड्स है। कैटल की डेयरी ब्रीड्स की बात कर रहा हूँ, एक्जोटिक के अंदर सबसे छोटी ब्रीड्स है जर्सी, ठीक है, साइज में। और इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है आइलैंड ऑफ जर्सी यूके, ठीक है, आइलैंड ऑफ जर्सी यूके इसका ओरिजिन प्लेस है, ठीक है। तो ये जो जर्सी एकमात्र ऐसी Exotic breeds है जो इंडिया के अंदर अच्छी, अच्छे तरीके से, यानी कि इंडिया का जो अपना जो क्लाइमेट है इसको मतलब कि वेल सूटेबल है, इंडिया का क्लाइमेट जो है इसके लिए अच्छे से सूटेबल है, यहाँ पर ये अच्छे से सूट करता है इसको इंडिया का क्लाइमेट, ठीक है। Widely used in cross breeding with indigenous cow, तो यहाँ का जो क्लाइमेट इसके लिए सूटेबल है, इसलिए सबसे ज़्यादा जो क्रॉस ब्रीडिंग के अंदर जर्सी यूज की जाती है। आप अपने जो इंडिजिनस काउज होती है, यानी कि जो इंडिया की जो आपकी ब्रीड्स है उनके ज़्यादा क्रॉसिंग जो होती है सबसे ज़्यादा जर्सी की होती है, ठीक है। इसकी जो बॉडी का जो कलर होता है जर्सी का, वो रेडिश फाउन कलर का होता है, ठीक है, रेडिश फाउन, ठीक है। Double dished face and eye are prominent and compact and angular body, ये इसका आइडेंटिफिकेशन जो स्पेशलिटी है मैन। एक तो इसकी जो बॉडी होती है वो एंगुलर बॉडी होती है, ठीक है, कोणीय बॉडी होती है। दूसरा इसका जो फेस होता है वो डबल डिशड फेस होता है, ठीक है। तो ये इसका मेजर आइडेंटिफिकेशन फीचर है जर्सी का, तो इससे अपने इसको पहचान सकते हैं कि ये आपकी जर्सी काव है। Udder is large with well spaced teats and the milk is rich in fat, ठीक है। तो इसकी जर्सी का जो आपका मिल्क है इसमें सबसे ज़्यादा फैट होता है 5.3%। कितना होता है? 5.3%। तो क्वेश्चन आ जाता है कि ऐसी कौन सी Exotic breeds है जिसके अंदर फैट सबसे ज़्यादा होता है, तो 5.3% किसमें सबसे ज़्यादा होता है? जर्सी के अंदर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो मिल्क प्रोडक्शन होता है वो 4000 के जी लगभग समथिंग है लैक्टेशन। मैंने आपको बताया था एक्जोटिक जो ब्रीड्स होती हैं उनका जो मिल्क प्रोडक्शन होता है वो इंडियन के मुकाबले ज़्यादा होता है। तो ये आपको याद रखना है 4000 के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन है जर्सी का, ठीक है।
ये आपकी जर्सी काव है, इसकी आप देख सकते हो, एक तो आपको ये जो जो बैक मिलेगी, पीठ जो मिलेगी एकदम स्ट्रेट, यानी कि हम्प नहीं होगा, जो कुब्बड़ होता है ना विदेशी नस्लों में वो नहीं होता है, जो आपके इंडियन जो ब्रीड्स होती है उनमें होता है, ठीक है। और एक मैंने बताया था कि एंगुलर बॉडी, ये देखो एकदम इसकी बॉडी जो होती है एंगुलर टाइप होती है, यानी कि कोणीय होती है इसकी एंगुलर बॉडी, तो इससे इसको पहचान सकते हैं। और इसका डबल डिशड फेस होता है, ये आप देख सकते हो इसमें जो फेस होता है इसका डबल डिशड फेस होता है, ठीक है। तो ये जो दो मेजर इसके आइडेंटिफिकेशन फीचर है। और उसके अलावा मिल्क प्रोडक्शन में तो ये है ही है, तो इसलिए इसका जो अडर है अच्छे तरीके से डेवलप होता है इसका, और वेल स्पेस्ड आपको ये टीट्स जो होते हैं वो देखने को मिलेंगे इसमें। फिर नेक्स्ट आया होलेस्टीन फ्रीजियन, क्या है, एच एफ भी बोल देते हैं जिसको। तो इसका जो ओरिजिन है वो है नीदरलैंड या हॉलैंड, ठीक है, नीदरलैंड हॉलैंड इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है होलेस्टीन फ्रीजियन है, जिसको अपने एच एफ बोल देते हैं शॉर्ट के अंदर, ठीक है। तो ये जो होलेस्टीन फ्रीजियन है largest dairy breed and female possess large pendulous udder with long size teats. तो इसका जो अडर होता है, इसका जो थन होता है एक लार्ज होता है साइज के अंदर, पेंडुलस होता है, और जो टीट्स जो होते हैं ना वो लॉन्ग साइज के अंदर लॉन्ग होते हैं, ठीक है। और ये जो लार्जेस्ट डेयरी ब्रीड्स बोलते हैं इसको, होलेस्टीन फ्रीजियन को, ठीक है। तो इसकी जो टेल होती है वो लॉन्ग होती है और वाइट स्विच होता है, मतलब कि जो नीचे वाला जो हिस्सा होता है वो वाइट कलर का होता है, इसकी जो पूंछ का, टेल का, ठीक है। They are the largest dairy breed and mature cow weigh as much as seven hundred K G. तो ये ध्यान रखना कि अपन जब इंडियन ब्रीड्स पढ़ी थी उसमें मैंने आपको बताया था कि जो कांकरेज जो आपकी ब्रीड्स थी वो सबसे हैवी ब्रीड्स, यानी कि मतलब कि वजन में सबसे ज़्यादा भारी ब्रीड्स थी जो कांकरेज थी। तो Exotic breeds में आपसे पूछे तो होलेस्टीन फ्रीजियन जो है सबसे ज़्यादा क्या है, लार्जेस्ट डेयरी ब्रीड, यानी कि वेट जो इसका ज़्यादा होता है, जो फीमेल का होती है उसका वेट लगभग सेवन हंड्रेड के जी होता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। तो इसका जो बॉडी का कलर होता है वो ब्लैक एंड वाइट कलर की होती है, मतलब कि धब्बे होते हैं ब्लैक एंड वाइट कलर के। तो इससे अपने को इजीली पता कर सकते हैं कि ये आपकी होलेस्टीन फ्रीजियन है, ठीक है। आपने ये होलेस्टीन फ्रीजियन देखी भी होगी, यहाँ पर इंडिया के अंदर भी सूटेबल है, ये इंडिया के अंदर काफ़ी होती है आपकी। मिल्क प्रोडक्शन जो होता है इसका सबसे ज़्यादा होता है छः हज़ार से सात हज़ार के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन होता है। और फैट कंटेंट जो होती है इसमें कम होती है, तीन से तीन पॉइंट पाँच परसेंट, ठीक है। तो ध्यान रखना होलेस्टीन फ्रीजियन का मिल्क प्रोडक्शन आपको याद करना है छः हज़ार से सात हज़ार के जी पर लैक्टेशन, क्योंकि इसका मिल्क प्रोडक्शन Exotic breeds में सबसे ज़्यादा होता है। ये आपके होलेस्टीन फ्रीजियन है, ये ब्लैक एंड वाइट कलर के आपको धब्बे दिखेंगे, ठीक है। तो ये आपने देख देख भी रखी होगी, ये ये जो ब्रीड्स है होलेस्टीन फ्रीजियन इंडिया में काफ़ी होती है। और ये आप इसका आर्डर देख सकते हो कितना मतलब हैवी है, यानी कि मिल्क वैन्स जो दिख रही है आपको, तो सबसे ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन वाली वो है आपकी ये ब्रीड्स।
फिर नेक्स्ट है आपकी ब्राउन स्विस। इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है स्विट्जरलैंड, ठीक है। ब्राउन स्विस का ओरिजिन प्लेस है स्विट्जरलैंड। ये आपकी ट्रिपल पर्पज एनिमल है। ट्रिपल पर्पज का मतलब है कि इससे दूध तो मिलता ही है, दूध के अलावा इससे अपने मीट भी मिलता है और ड्रोट पर्पज भी, यानी कि जो अपने एग्रीकल्चर वर्क है, ट्रांसपोर्टेशन जो वर्क है, उनमें भी अपने इसको काम में लेते हैं, ठीक है। इसके जो एनिमल्स होते हैं वो लार्ज होते हैं और रुग्ण नेचर के होते हैं और मिल्क प्रोडक्शन इसका अच्छा होता है। बॉडी का कलर ब्राउन कलर की होती है और इसका अडर जो होता है वेल डेवलप्ड होता है और मिल्क प्रोडक्शन इसका लगभग पाँच हज़ार के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन होता है ब्राउन स्विस का। स्विट्जरलैंड इसका ओरिजिन है, ब्राउन कलर की होती है, तीनों पर्पज ट्रिपल पर्पज है ये और पाँच हज़ार के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन है। तो ये आपकी ब्राउन स्विस है, आप इसमें इमेज में देख सकते हो ब्राउन स्विस ऐसी होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी जो ब्रीड्स है वो है रेड डेन। तो इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है डेनमार्क। रेड डेन का ओरिजिन प्लेस है डेनमार्क है। जो बॉडी का जो कलर होता है इस डेनिश ब्रीड का रेड होता है या फिर रेडिश ब्राउन या फिर डार्क ब्राउन भी हो सकता है, यानी कि लाल कलर भी हो सकती है, डार्क ब्राउन की भी हो सकती है और रेडिश ब्राउन भी हो सकती है, यानी कि लाल और ब्राउन दोनों में मिक्स भी हो सकती है। तो इसका जो बॉडी का कलर है, ये भी हैवी ब्रीड है होलिस्टिन फ्रीजियन की तरह। इसका मेल, मेल जो होता है उसका वेट 950 केजी के समथिंग होता है और जो फीमेल होती है उसका वेट लगभग 600 केजी के वो समथिंग होता है, ठीक है। तो मिल्क प्रोडक्शन जो होता है इसका 3000 से 4000 के जी पर लैक्टेशन होता है। इसमें जो फैट कंटेंट होता है वो 4% होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये देखो, ये भी मतलब कि देखने में हैवी ब्रीड लगती है, मतलब कि इसका भी वजन ठीक है। तो ये रेड डेन है, ब्राउन और रेड कलर की दोनों में आपको ये मिलती है। फिर नेक्स्ट है आपकी जो ब्रीड है वो है Ayrshire, ठीक है। इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है स्कॉटलैंड, ठीक है। Ayrshire का जो ओरिजिन प्लेस है स्कॉटलैंड है। और ये जो ब्रीड है आपकी most beautiful beautiful dairy breed, यानी कि दिखने में अच्छी है, दिखने में ये सुंदर ब्रीड है, ठीक है, Ayrshire. इसको मैनेज करना बहुत हार्ड है क्योंकि एक्टिव एनिमल है, यानी कि मतलब कि सुस्त नहीं है, चुस्त है एकदम Ayrshire. तो इसको मैनेजमेंट मैनेज करना इसको बहुत हार्ड होता है। तो इसके मिल्क प्रोडक्शन में इतना कुछ खास नहीं है, बटर फैट होता है ओनली चार परसेंट इसमें होता है, ठीक है। तो मिल्क का इसका कुछ नहीं, बस इसमें यही दो चीज़ याद रखनी है। एक तो ये स्कॉटलैंड इसका ओरिजिन प्लेस है और ये most beautiful beautiful dairy breed है, तो ये आपको याद रखना है Ayrshire के बारे में। Ayrshire को अपने डनलोप कैटल भी बोल देते हैं या कनिंघम कैटल भी बोल देते हैं, इसका मतलब अलग से नाम है। तो ये आपकी ब्रीड से Ayrshire, ठीक है। तो इसको मैनेज करना भी काफ़ी मतलब कि हार्ड होता है और देखने में भी ये आपकी मोस्ट ब्यूटीफुल ब्रीड है।
फिर नेक्स्ट आपकी जो ब्रीड है एक्जोटिक वो है Guernsey, ठीक है। इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो समाज स्मॉल आइलैंड ऑफ Guernsey है, जो फ्रांस के अंदर है, small island of Guernsey France के अंदर, ठीक है। इसका जो मिल्क होता है ना वो गोल्डन कलर का होता है, ठीक है। क्या कैसा होता है, गोल्डन कलर का होता है, क्योंकि इस, इसके जो मिल्क जो होता है, इसका जो दूध होता है उसमें बीटा कैरोटीन होता है, जो क्या करता है, जो आपकी जो कैंसर वगैरह डिजीज है इसको रिड्यूस करने में काम आता है। तो इसमें जो मैन आपको याद रखना है, एक तो इसका ओरिजिन याद रखना है small island of Guernsey France, और ये याद रखना है कि ऐसी कौन सी ब्रीड्स है जिसका मिल्क जो होता है वो गोल्डन कलर का होता है, क्यों, क्योंकि उसमें बीटा कैरोटीन होता है जो कैंसर जैसी डिजीज़ को रिड्यूस करता है। तो वो आपकी कौन सी ब्रीड होगी, Guernsey, ठीक है। तो इसके अलावा इसके जो, इसका जो मिल्क है इसमें बटर फैट जो होता है वो ज़्यादा होता है, पाँच परसेंट होता है, ठीक है। और प्रोटीन भी इसमें ज़्यादा होती है, तीन पॉइंट सात परसेंट इसमें प्रोटीन होती है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। लगभग इसका जो मिल्क प्रोडक्शन है पाँच हज़ार लीटर होता है पर काउ पर एनम, ठीक है। तो इसमें तीन ही क्वेश्चन बनते हैं, एक तो इसका गोल्डन कलर होता है दूध का जो बीटा कैरोटीन के कारण होता है, कैंसर को रिड्यूस करता है। दूसरा इसका origin small island of Guernsey France, और तीसरा इसमें बटर फैट होता है वो ज़्यादा होता है पाँच परसेंट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है Guernsey के बारे में। तो ये जो ब्रीड है आपकी Guernsey है, ठीक है। अब अपने पढ़ेंगे Cross breeds. अभी अपनों ने पढ़ ली सारी जो आपकी Exotic breeds थी, विदेशी नस्लें थी, उसके बारे में पढ़ ली। अब अपने Cross breeds जो मतलब कि क्रॉसिंग करके जो डेवलप की हुई वैरायटी जो आपकी नस्लें हैं, ठीक है, तो वो पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहले सुनंदिनी, तो इसका जो ओरिजिन प्लेस माना जाता है केरला के अंदर। तो केरला के अंदर ही इसको मतलब कि क्रॉसिंग की गई, केरला के अंदर इसको डेवलप किया गया था सुनंदिनी को। तो किस किस के बीच में क्रॉसिंग हुई है, एक तो नॉन डेस्क्रिप्ट कैटल और उसके अलावा brown Swiss, Jersey, Holstein Friesian, इनके बीच में इसका वो क्रॉसिंग हुआ। तो नॉन डिस्क्रिप्ट कैटल का मतलब है कि इसकी ये मतलब कि देसी नस्ल है, इसका इसकी जो नस्ल है अभी किस नस्ल की ये ब्रीड है वो अभी आइडेंटिफाई नहीं हुई, उसको बोलते हैं नॉन डेस्क्रिप्ट, यानी कि अभी अपने को पता नहीं है कि ये जो आपकी ब्रीड है किस नस्ल की है, तो वो होती है आपकी नॉन डेस्क्रिप्ट, यानी कि देसी जो है उसका क्रॉस कराया ब्राउन स्विस के साथ, जर्सी के साथ और होलिस्टिन फ्रीजियन, ठीक है। तो ध्यान रखना जो आपकी इंडियन या इंडिजिनस जो कैटल होगी उसका हमेशा अपने फीमेल काउ लेंगे, और जो आपका आ, मतलब कि जो फॉरेन वाली जो आपकी विदेशी जो आपकी नस्ल होगी उसका अपने हमेशा बुल लेंगे, यानी कि मेल बुल लेंगे, ठीक है। तो ये nondescript cattle brown Swiss, Jersey, Holstein Friesian दोनों का क्रॉस कराया गया था केरला के अंदर। तो सुनंदिनी जो आपकी ब्रीड है ये अपने डेवलप हुई थी, ठीक है। इसका जो बॉडी का कलर है light grey to black colour होता है इसका। इसकी जो बैक होती है इसकी पीठ एकदम स्ट्रेट होती है, और जो फोर फ्लैट जो हेड होता है इसका छोटा और फ्लैट होता है। अडर जो होता है इसका वेल डेवलप्ड अडर जो आप इसके जो थन होते हैं उसको बोलते हैं। मिल्क प्रोडक्शन जो होता है पच्चीस सौ के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन होता है, ठीक है।
तो ये आपकी सुनंदिनी ब्रीड है जो क्रॉसिंग से डेवलप की हुई केरला के अंदर। फिर नेक्स्ट आपकी जो क्रॉस ब्रीड है वो है करण स्विस। कौन सी करण स्विस जो है one of the most popular cross breed है काव की, ठीक है, मोस्ट पॉपुलर कैटल ब्रीड है। कहाँ पर डेवलप हुई है? आपका जो एनडीआरआई है, national dairy research institute Karnal, जो हरियाणा के अंदर है, तो वहाँ पर इसको मतलब कि डेवलप किया गया था इसको, करण स्विस को। करण स्विस में जो क्रॉसिंग कराई गई थी वो ब्राउन स्विस का बुल लिया था और आपकी साहिवाल जो है इसका फीमेल मतलब काव लिया था, ठीक है। तो साहिवाल, साहिवाल तो आपकी इंडिजिनस होगी और ब्राउन स्विस जो आपकी होगी एग्जॉटिक होगी, ठीक है। तो दोनों के जो क्रॉस कराया तो करण स्विस जो आपकी ब्रीड है वो डेवलप की गई थी एनडीआरआई करनाल के अंदर, ठीक है। बॉडी का कलर जो होता है शेड्स होती है light grey to dark brown colour की। तो शार्प इसके जो हॉर्न्स होते हैं, सींग होते हैं, वो तीखे होते हैं, शार्प होते हैं। ईयर्स इसके छोटे छोटे होते हैं, कान छोटे होते हैं, लार्ज बॉडी होती है, मीडियम इसकी गर्दन होती है और स्लाइटली डिसड इसका फोरहेड होता है। तो ये इसकी कुछ आइडेंटिफिकेशन फीचर है। मिल्क प्रोडक्शन इसका जो है पैंतीस सौ के जी पर हेक्टेयर पर लैक्टेशन के हिसाब से होता है। इसमें आपको इतना ही ध्यान रखना है कि एक तो इसकी क्रॉसिंग जो है करण स्विस की ब्राउन स्विस और साहिवाल के बीच में हुई है, और दूसरा ये एनडीआरआई करनाल जो आपका है हरियाणा के अंदर, वहाँ से इसको मतलब कि विकसित किया गया है। तो ये है करण स्विस। फिर नेक्स्ट है आपकी करण फ्रीज, करण फ्रीज या करण फ्राइज, ठीक है। तो ये भी करण स्विस की तरह एनडीआरआई से ही विकसित की हुई है नस्ल जो है आपकी। तो करण फ्रीज इसका जो आपका क्रॉसिंग कराई है होलिस्टिन फ्रीजियन और थार पार्कर के बीच में इसकी क्रॉसिंग कराई है, ठीक है। तो होलिस्टिन फ्रीजियन आपको पता मिल्क प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है, ठीक है, और थार पार्कर जानी जाती है जो हीट टॉलरेंस के लिए, ठीक है। जो आपका हीट है, जो गर्म इलाका वहाँ पर ही अच्छे से सूटेबल है। तो दोनों का मिक्स करके ये करण फ्रीज जो आपकी नस्ल है इसको विकसित किया गया है। तो इसमें दोनों के गुण हैं, ठीक है। बॉडी का कलर इसका वाइट स्पॉट होते हैं बॉडी पर, जैसे आपके होलिस्टिन फ्रीजियन के होते हैं लगभग वैसी दिखती है same. Forehead and tail of the cow यानी कि वाइट कलर के इसमें स्पॉट दिखेंगे। लार्ज साइज का अडर होता है, वेल बिल्ट बॉडी होती है इसकी, और चौंतीस सौ के जी पर लैक्टेशन इसका मिल्क प्रोडक्शन होता है। तो इसमें क्रॉसिंग ध्यान रखना है आपको करण फ्राइज का, होलिस्टिन फ्रीजियन और थारपारकर, और दूसरा कहाँ पर विकसित हुई है एनडीआरआई करनाल के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये आपकी जो है करण फ्रीज है जो आपकी दिखने में होलिस्टिन फ्रीजियन जैसी लगती है, क्योंकि ये क्रॉस जो है होलिस्टिन फ्रीजियन और थारपारकर का है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी जो ब्रीड है वो है फ्रिजवाल, ठीक है। क्या है फ्रिजवाल? तो ये आपकी जो ब्रीड है ये डेवलप हुई थी आईसीआर न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना फ्रिजवाल जो है कहाँ डेवलप हुई है, आईसीआर न्यू दिल्ली के अंदर। तो इसके अंदर जो क्रॉस कराया गया था वो कराया गया था होलिस्टिन फ्रीजियन का बुल लिया था और साहिवाल जो है आपकी उसका जो फीमेल आपका जो काव ली गई थी, ठीक है।
इसका जो बॉडी का कलर होता है ब्लैक एंड वाइट होती है, ये ब्लैक एंड वाइट कलर की बॉडी का कलर होता है। Mostly adult animal have black muzzle and navel flap and udder is mostly symmetrical. इसका जो अडर होता है वो सिमेट्रिकल होता है और जो मजल होता है, जो आपके जो नथुने होते हैं उसके पास का जो एरिया होता है वो ब्लैक होता है, ठीक है। मिल्क प्रोडक्शन इसका चार हज़ार के जी पर लैक्टेशन होता है। तो इसमें भी आपको यही याद रखना है, जो फ्रिज बाल है इसका जो क्रॉस कराया गया होलेस्टीन फ्रीजियन और साहिवाल के बीच में, तो ये ध्यान रखना कि जो आपका बुल जो लेंगे, मेल लेंगे, वो हमेशा अपने एक्जोटिक का लेंगे। जैसे होलेस्टीन फ्रीजियन का बुल ले लिया और साहिवाल की अपने फीमेल काव ले ली। और इसका ये भी ध्यान रखना कि ये कहाँ पर विकसित की गई थी, आईसीआर न्यू दिल्ली के अंदर विकसित की गई थी। तो ये आपकी फ्रिज वाल है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपकी जो क्रॉस ब्रीड है वो है टेलर। कैसी है टेलर? तो इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है पटना बिहार, आपका ओरिजिन प्लेस है, ठीक है। तो टेलर एक क्रॉस ब्रीड है, किसके बीच में? एक लोकल ब्रीड और जर्सी के बीच में। जो जर्सी है वो आपकी Exotic breeds है और लोकल ब्रीड्स आपकी कोई भी, इन दोनों के बीच में जो क्रॉस कराया गया था, तो टेलर जो आपकी है पटना बिहार के अंदर इसका जिसको विकसित किया गया था। तो बॉडी का कलर इसका वेरी करता है, शेड्स होते हैं, ग्रे का may include spots and stripe and zebra like इसमें आपको धारियाँ भी दिखती है। हम्प नहीं होता इसमें, एब्सेंस ऑफ हम्प जो कुबड़ होता है वो नहीं होता। ड्यूलप और अडर जो होता है फुल डेवलप होता है। ड्यूलप मैंने बताया था आपको पिछले लेक्चर में, ठीक है। और अडर जो होता है वो भी फुल डेवलप होता है। मिल्क प्रोडक्शन जो होता है इसका पाँच से छः लीटर पर डे, एक दिन के अंदर पाँच से छः लीटर इसका मिल्क प्रोडक्शन। तो इसमें भी आपको वही दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो ओरिजिन प्लेस पटना बिहार का, एक इसका क्रॉस ब्रीड है किसकी, लोकल ब्रीड और जर्सी के बीच में आपकी जो है टेलर। तो ये थी क्रॉस ब्रीड। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही था। तो अपनों ने अब जो आपकी जो कैटल की ब्रीड्स है वो कवर कर दी थी। जो पहले लेक्चर में अपना जो पार्ट फर्स्ट था उसमें अपनों ने इंडियन cattle breeds के बारे में पढ़ा था, ठीक है। जो मिल्च ब्रीड्स थी आपकी, ड्रॉट ब्रीड्स थी, डुअल पर्पज थी। और इस लेक्चर में अपना जो Exotic breeds थी वो पढ़ ली, और उसके अलावा जो Cross breeds थी वो भी पढ़ ली। तो अब अपनी कैटल की जितनी भी ब्रीड्स थी और उसके बारे में अपनों ने कंप्लीट पढ़ लिया, और कैटल के कैटल से रिलेटेड जितनी टर्मिनोलॉजी वो थी वो भी अपनों ने अच्छे से पढ़ ली, ठीक है। अब अपने नेक्स्ट पढ़ेंगे बुफेलो की ब्रीड्स, ठीक है। फिर अपने धीरे धीरे ब्रीड्स पढ़ के, ब्रीड्स के बाद हम ब्रीडिंग सिस्टम पढ़ेंगे इनके, फिर इसके इनका जो हाउसिंग मैनेजमेंट है, इनका जो केयर कैसे करते हैं हीफर की वगैरह, वो सब डिटेल धीरे धीरे अपने पढ़ेंगे। इनके जो डिजीज लगती है, वैक्सीनेशन लगते हैं, वो सब अपने इसमें कवर करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।